Good morning, welcome to all of you on my YouTube channel Gyan Prakash Gupta. Today I will teach you a biological topic sexual reproduction in flowering plant. Flowering plant में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। कह रहा है कि in flowering plant are angiosperm, मतलब इस फ्लावरिंग प्लांट को क्या बोलते हैं हम? एंजियोस्पर्म कहते हैं। The reproductive part are located in flower. Reproductive part किसमें लोकेटेड होता है? फ्लावर में होता है। The flower is borne over a stalk. Flower किस पर बार्न होता है? स्टॉक के ऊपर बार्न होता है, ठीक। कॉल्ड पेडिसेल, उसको हम पेडिसिल बोलते हैं। The tip of the pedicel is enlarged into a broad base called thalamus. Thalamus पर ये बार्न होता है और receptacle which hold the flower part. ये रिसेप्टिकल होता है, पेडिसिल से रिसेप्टिकल, जो कि फ्लावर को रिसेप्टिकल, जो कि फ्लावर को क्या करता है, ये कंटेन करता है। ये क्लियर, इसी को कहते हैं रिसेप्टिकल्स, थैलमस, ठीक है। तो इसी पर फ्लावर जो है कि ये क्या करता है, मेंटेन रहता है। अब स्ट्रक्चर ऑफ फ्लावर पर हम लोग ध्यान देते हैं कि फ्लावर का स्ट्रक्चर में क्या मेन पार्ट होता है। तो flower usually has four part arrange in roll. Flower में मेन रूप से फोर पार्ट होते हैं जो कि ये रोल में अरेंज होते हैं। This part are sepal, petal, stamen and carpel. कौन कौन से? तो फ्लावर के इस पार्ट को क्या कहते हैं? सेपल। ये सेपल, ये ग्रीन पार्ट है। पेटल ये कलर पार्ट है। स्टेमेन एंड कार्पेल्स। तो फ्लावर के जो पार्ट होते हैं फोर रोल होते हैं, इसमें आपके कौन कौन से होंगे? सेपल ग्रीन वाला, पेटल कलर पार्ट, स्टेमेन, ठीक है, एंड कार्पेल। ये हो गया आपका कार्पेल। तो कौन कौन? सेपल, पेटल, स्टेमेन एंड ये कार्पेल, ये फोर रोल होते हैं, ठीक है ना। तो कह रहा है कि these part are sepal, petal, stamen and carpel. Stamen and carpel are reproductive part of flower. Stamen और कार्पेल, ठीक है ना, फ्लावर के रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं, which contain germ cell. इन दोनों में स्टेमेन और कार्पेल में जर्म सेल प्रेजेंट होती है। अ फ्लावर बी बाइसेक्सुअल, कह रहे कि जब फ्लावर में मेल, एक ही फ्लावर में मेल और फीमेल दोनों ऑर्गन्स होते हैं, when it contain either stamen male reproductive और कार्पेल फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, उसको बोलते हैं यूनिसेक्सुअल। जब male body male reproductive organ और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन फ्लावर के अलग-अलग पोर्शन में होते हैं, अलग-अलग फ्लावर में, तो उसको यूनिसेक्सुअल बोलते हैं। लेकिन जब बाइसेक्सुअल में when it contain both stamen and carpel, जब एक ही फ्लावर में स्टेमन भी हो और कार्पेल भी हो तो ऐसे फ्लावर को बाइसेक्सुअल फ्लावर कहते हैं। लेकिन यूनिसेक्सुअल में क्या होगा, या तो वह फ्लावर कंटेन मेल स्टेमन और कार्पेल फीमेल, तो उसको बोलते हैं यूनिसेक्सुअल फ्लावर। और अब यूनिसेक्सुअल फ्लावर में पपाया एंड वाटरमेलन, पपाया और वाटरमेलन यूनिसेक्सुअल होता है। पपाया एंड वाटरमेलन क्या होता है, यूनिसेक्सुअल होता है। While bisexual when it contain both stamen and carpel, ये दोनों कंटेन करता है, स्टेमन भी कंटेन करता है और कार्पेल भी। For example hibiscus and mustard, ऐसे जो है कि प्लांटों में मेल और फीमेल दोनों एक ही फ्लावर में होते हैं, तो इसको कहते हैं बाइसेक्सुअल फ्लावर। तो यहाँ पर जो दिखाया गया है आपको बाइसेक्सुअल फ्लावर दिखाया गया है, जैसे कि इसमें मेल स्टेमन में दिख रहा है यहाँ पर, और फीमेल पोर्शन यहाँ पर पिस्टिल भी दिख रहा है ये। क्लियर? जैसा कि हम ऑलरेडी जानते हैं सेपल क्या होता है भाई, these are outer most green leaf like flower part which collectively form a roll known as calyx. Sepal protect the flower during initial stage of growth. Sepal flower का ग्रीन वाला पार्ट होता है जो कि इनिशियल कंडीशन में जब बड के कंडीशन में रहता है फ्लावर उसको प्रोटेक्ट करता है। कौन सा? सेपल। उसके बाद petal, petal lie above the sepal. Petal sepal के ऊपर होता है and are usually bright in colour, यह चमकीले कलर का होता है। Petal collectively form a roll known as corolla, और पेटल एक रोल का फॉर्मेशन करता है, इसको हम कोरोला कहते हैं। Calyx and corolla together form perianth. Calyx और कोरोला को कलेक्टिवली हम पेरियंथ बोलते हैं। They are not directly involve in reproduction, ये रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। क्लियर? कह रहा है कि they are often referred to accessory part of flower. ये फ्लावर के रिप्रोडक्टिव पार्ट नहीं होते हैं, ये एसेसरी पार्ट होते हैं, accessory part of flower help करते हैं रिप्रोडक्शन में। Petal attract insect for pollination. Petal जो है कि पेटल पोलिनेशन के लिए इंसेक्ट को अट्रैक्ट करता है and protect the reproductive part of the flower, और फ्लावर के रिप्रोडक्टिव पार्ट को प्रोटेक्ट करता है। कौन? पेटल। तो सेपल ग्रीन कलर का होता है और पेटल कलर होता है। ये डायरेक्ट रिप्रोडक्शन पार्टिसिपेट नहीं करते हैं बट हेल्प करते हैं। सेपल कलर होता है और इंसेक्ट को पोलिनेशन के लिए क्या करता है? अट्रैक्ट करता है। अब स्टेमेन, यह these are the male reproductive part of flower. Stamen flower का मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है। स्टेमेन कलेक्टिवली फॉर्म और रूल, ये भी जो है कि एक रोल का फॉर्मेशन करता है, नोन एज एंड्रोसियम। तो इसको हम एंड्रोसियम कहते हैं। एक रोल का फॉर्मेशन करता है, इसको क्या कहते हैं? Androecium. Each stamen consist of a filament and anther. Stamen two part से फॉर्म होता है, एक पार्ट को बोलते हैं आपका एंथर एंड दूसरे पार्ट को बोलते हैं फिलामेंट। जैसा कि ये डायग्राम में देख रहे हैं, ये एंथर है, स्टेमेन जिसको बोलते हैं, इसका एक पार्ट को एंथर कहते हैं और दूसरे पार्ट को क्या कहते हैं?
फिलामेंट कहते हैं। तो ये एंड्रोसियम मीन्स स्टेमन के कितने पार्ट हो गए? एंथर एंड फिलामेंट। कह भी रहा है कि each stamen consist of a filament and anther. दो पार्ट्स बन गया, कौन कौन? ये anther and filaments. The filament is the stalk of a stamen. Filament stamen का स्टॉक होता है, stalk. It attach the anther to the receptacle. Filament anther को रिसेप्टिकल से जोड़ता है of the flower. Anther are present at the tip of stamen. ये स्टेमन के टिप पर एंथर क्या होता है? प्रेजेंट होता है anther. Anther lobe are joint together. Anther के लोब आपस में लोब जुड़े होते हैं। Connecting anther possesses four pollen sac. एक एंथर में कितने पोलन सेक होते हैं? फोर होते हैं। One two three four. This sac produce yellow powder. यह सैक एक येलो कलर के पाउडर का प्रोडक्शन करते हैं। These sacs produce yellow powder. ये येलो कलर के पाउडर का फॉर्मेशन करते हैं। मॉस कॉल्ड पोलन ग्रेन, इसको हम पोलन ग्रेन कहते हैं। Pollen grain are small structure that produce the male gamete. तो पोलन स्मॉल स्ट्रक्चर होता है और इसको मेल गैमेट कहते हैं। Each pollen grain usually consist of two male gamete and a tube cell nucleus. Each जो है कि पोलन में क्या होता है, टू मेल गैमेट्स होते हैं और एक सेल न्यूक्लियस होता है। तो पोलन सेल में क्या होते हैं, टू मेल गैमेट और एक जो है कि ट्यूब सेल होते हैं। तो ये होता है आपका male part of the flower, इसको स्टेमन कहते हैं। दो पार्ट्स फॉर्म होता है, एंथर एंड फिलामेंट, ठीक है ना। एंथर में फोर चेम्बर होते हैं जिसको बोलते हैं पोलन सेक, और इसी में पोलन ग्रेन का फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट पार्ट होता है फीमेल पार्ट, जिसको बोलते हैं carpel. The female reproductive part of flower are called carpel और पिस्टल। फ्लावर का जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है उसको बोलते हैं, क्या कहते हैं, कार्पेल और pistil. Carpels collectively form a roll called gynoecium. Carpel एक रोल का फॉर्मेशन करता है जिसको हम गाइनोसियम बोलते हैं। Carpel consist of three part. Carpel three part से बना होता है, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी। कितने पार्ट से? तो थ्री पार्ट से। जैसा कि डायग्राम में हम देख सकते हैं, ये ऊपर वाला पार्ट होता है जिसको बोलते हैं स्टिग्मा, ये वाला पार्ट स्टाइल और इस पार्ट को ओवरी। तो कह रहा है कि आपका गाइनोसियम और carpel consist of three part, कौन कौन? Stigma, style and ovary. The stigma is somewhat sticky in nature, ये चिपचिपा होता है। Pollen grain land on the tip of stigma, इसी पर पोलन ग्रेन आकर के गिरता है, लैंड होता है। एंड then germinate, उसके बाद वो जर्मिनेट होता है। The style is the upper elongated portion of carpel, ये कार्पेल का एलोंगेटेड पोर्शन होता है। It bears stigma at its tips, इसके ऊपर स्टाइल के ऊपर स्टिग्मा होता है। Ovary is the lower swollen structure that bears the ovule. Ovary ये स्वोलन पोर्शन होता है जो ओव्यूल को कंटेन करता है। तो क्या करता है, कह रहा है कि ovary is the lower swollen structure that bears the ovule. Ovary फुला हुआ नीचे का स्ट्रक्चर होता है जो कि ओव्यूल कंटेन करता है। The ovule contain egg cell, ovule में एग सेल होती है, ये जो सेल होता है ना तो जिसको एग सेल बोलते हैं। तो ovule contain egg cell, female gamete, जिसको हम फीमेल गैमेट कहते हैं। The ovule are arrange on the placenta, ये प्लेसेंटा पर अरेंज होते हैं विद the ovary, ovary के साथ। The way in which placenta is distributed in cavity of ovary, ठीक, ओवरी कैविटी होता है नोन एज प्लेसेंटेशन, उसको प्लेसेंटेशन बोलते हैं। The ovary has a thick wall which develop into fruit and after fertilization. Ovary की थिक वाल फर्टिलाइजेशन के बाद फ्रूट में डेवलप हो जाती है। कह रहे कि फर्टिलाइजेशन क्या होता है भाई? तो when a pollen land on stigma, जब पोलन ग्रेन स्टिग्मा पर लैंड हो जाता है, it absorb water and nutrient, तो वह स्टिग्मा से क्या करता है? It absorb water को और न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करता है एंड स्टार्ट जर्मिनेशन, और वो जर्मिनेट होने लगता है। स्टिग्मा पर लैंड होने के बाद, ठीक है ना, पोलन एब्जॉर्ब करता है, क्या एब्जॉर्ब करता है? Water and nutrient and start germination, वो जर्मिनेट करने लगता है। To reach the female germ cell, और फीमेल जर्म सेल के पास वो पहुंचता है। क्या पहुंचता है? और ट्यूब ग्रो, तो स्टिग्मा से ट्यूब ग्रो करती है from the pollen grain called pollen tube. इस ट्यूब को कहते हैं पोलन ट्यूब। ये आपका पोलन ग्रेन है, यहाँ से ये जर्मिनेट करके और एक ट्यूब का फॉर्मेशन करता है, इसको बोलते हैं पोलन ट्यूब। जब इस स्टिग्मा पर पोलन ग्रेन फॉल होता है तो इससे वाटर और मिनरल्स एब्जॉर्ब करता है और जर्मिनेट करता है एक ट्यूब, जिसको बोलते हैं पोलन ट्यूब। क्या कहते हैं? पोलन ट्यूब कहते हैं। Pollen tube that travel through style, और स्टाइल से होती हुई टू रीच द ओवरी, वह ओवरी में पहुंचती है। ऑन रीचिंग द ओवरी, जब ओवरी में पहुंच जाती है pollen tube, the pollen tube enter the ovule, वह ओव्यूल में क्या करती है? एंट्री करती है, घुस जाती है। Through a tiny hole called micropyle, एक छोटा सा छिद्र होता है माइक्रोपाइल के द्वारा वह जो है कि घुस जाती है किसमें? ओव्यूल में। एंड then इसके बाद रीचेज द एम्ब्रियो सेक, उसके बाद वह एम्ब्रियो सेक में पहुंचती है। कहाँ पर? Reaches the embryo sac, embryo sac में पहुंच जाती है। On of the male gamete, जिसमें मेल गैमीट होता है। And each pollen grain produce two male gamete, जितने भी पोलन ग्रेन होते हैं इसमें कितने? टू मेल गैमीट प्रोड्यूस होते हैं। Travels down of pollen tube, ये दोनों मेल गैमीट पोलन ट्यूब के थ्रू नीचे की तरफ ट्रेवल करते हैं, reaches up to cell, egg cell in the ovary. Ovary में जो ये आपका एग सेल होता है यहाँ पर पहुँच जाते हैं। कौन सा होता है? ये, ये एग सेल यहाँ पर पहुँचते हैं। कहाँ पर? तो ये ओवरी है और ओवरी में जो एग सेल होता है यहाँ पर पहुँच जाते हैं, reaches to the ovary egg cell. तो कह रहे कि one of the male, one of the male gamete, each pollen grain produce two male gametes, travels the male gamete with the female gamete to form zygote. कह रहा है कि one of the male gamete, each pollen grain produce two male gamete, travels down the pollen tube, reaches up to egg cell. Egg cell पहुंचते हैं in ovary and fuse with to form zygote. और वह एक जो है कि फीमेल गैमेट एक सेल से फर्टिलाइज होकर जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। This fusion of the male gamete with the female gamete to form zygote is called fertilization. इसको हम फर्टिलाइजेशन कहते हैं। तो पहला दो मेल गैमेट होते हैं, एक जो है कि एक सेल से कंबाइंड होकर फर्टिलाइजेशन करता है। The second male gametes fuse with two polar nuclei present in the center of the embryo sac and form primary endonucleus. तो कह रहा है कि जो सेकेंड मेल गैमीट होता है वो फ्यूज होता है of male gametes with the two polar nuclei. ये दो पोलर न्यूक्लियाई होते हैं, इससे वो क्या करता है, कंबाइन होता है। पहला वाला मेल गैमीट इस एक सेल से फर्टिलाइज हो जाता है, जाइगोट का फॉर्मेशन करता है, और जो सेकेंड नंबर होता है इस पोलर न्यूक्लियाई से को से कंबाइन हो जाता है और फॉर्म करता है आपका, इसको बोलते हैं second fertilization. The second male gamete fuse with the two polar nuclei present in the center of the embryo sac and form primary endosperm. और इस प्रकार से प्राइमरी इंडोस्पर्म का फॉर्मेशन होता है। न्यूक्लियस In the embryo sac the fertilize egg cell zygote, embryo sac में जो फर्टिलाइज एग सेल होता है, जो पहले फर्स्ट वाले जो कि गैमेट से फर्टिलाइज होता है, ग्रो इनटू एम्ब्रियो, यह एम्ब्रियो में जो है कि ग्रो हो जाता है। And other fertilize nucleus form और इंडोस्पर्म, दूसरा इंडोस्पर्म करता है। In endosperm tissue is use as nutritive food, जो इंडोस्पर्म का टिश्यू होता है वो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है डेवलपिंग एम्ब्रियो, जो एम्ब्रियो डेवलप होता है उसको न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है। After fertilization ovary grow to become fruit, ovary grow होकर के फ्रूट का फॉर्मेशन करती है। And ovule get converted into seeds, और ओव्यूल सीड का फॉर्मेशन करता है। In addition the petal, sepal, stamen, style and stigma fall off plant, ये प्लांट से गिर जाते हैं। अब एक क्वेश्चन आता है कि व्हाट इज double fertilization क्या है भाई? तो ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन हम जानते हैं कि फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस के duration one male gamete fuse with the egg, जो प्लांट में टू मेल गैमीट होता है तो one male gamete fuse with egg, female gamete to form a dipole zygote, and other male gamete fuse with two polar nuclei to form primary endosperm, which is triple in fertilization takes two times. Hence it is known as double fertilization. Double fertilization is in unique feature in flower plant. Flowering plant का यूनिक फीचर होता है। Double fertilization consists of fusion of one male gamete with the egg cell first होता है, और second fusion of second gamete with the polar nuclei, primary endonuclei. The second fusion is called triple fusion. As three nuclei are involved in this fusion, one nuclei form the male gametes and two polar nuclei. तो दस देखिए ये आपके कह रहा है कि इसमें जब पोलन ग्रेन स्टिग्मा पर लैंड होता है तो इसमें से दो मेल न्यूक्लियाई होते हैं और एक होता है ट्यूब न्यूक्लियाई। मेल गैमीट इस यहाँ से जो है कि आता है जर्मिनेटिंग ट्यूब से, जिसमें से एक मेल गैमीट ये एक सेल है, इससे फर्टिलाइज करता है और जाइगोट का फॉर्मेशन होता है, जो कि आफ्टर डेवलपिंग यह जाइगोट सीड का फॉर्मेशन करता है। और ये टू पोलर न्यूक्लियाई जो होते हैं ये बीच में जो होते हैं, दूसरे मेल गैमीट जो है कि फर्टिलाइज और है जो कि फ्रूट का फॉर्मेशन होता है इससे, और एक सेल से सीड का फॉर्मेशन और पोलर न्यूक्लियाई से फ्रूट का फॉर्मेशन होता है, जो कि डेवलपिंग एम्ब्रियो को जो है कि क्या करता है, न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है। तो प्लांट में जो फ्लावरिंग प्लांट है उसमें डबल फर्टिलाइजेशन कहते हैं होता है, क्योंकि दो मेल गैमेट में से एक इस एक सेल को फर्टिलाइज करता है और दूसरा मेल गैमेट इस पोलर न्यूक्लियाई को, इसको ट्रिपलेट न्यूक्लियाई भी कहते हैं। इस प्रकार से फर्टिलाइजेशन होता है। और कौन-कौन होता है अभी प्लांट में फर्टिलाइजेशन? तो प्लांट में फर्टिलाइजेशन होता है cross. The fertilization of female gamete in one plant by the male gamete another plant is called cross fertilization. और सेल्फ फर्टिलाइजेशन में the fertilization of plant by gamete of the same plant is called self fertilization.